अर्जुनस्य तपसह परीक्षा अप्सरस्त्रियह इंद्रस्य समीपेर जुनस्येंद्रिय जयं उक्तवत्यह इंद्रो वार्ताम शुर्त्वा संतुष्टह पुनर अर्जुनस्य परीक्षाम करतुम साईच्छत अतस्स मुनिवेशं धृतवान तपोवनम गतवान मुनेर दर्शनेन अर्जुनह प्रभावितह समुनेहे पूजा सत्कारं कृतवान आसने उपवेश्टुम मुनिम प्रार्थितवान इंद्रह आसने उपविश्टह सहा तवम अधुनात तरुनह तथापि तपश्चरसी अयम संतोशस्य वशयह अयम समसारो दुखमयह अतो विवेकिनह समसारात मोक्षमिच्चंती तवम परम मोक्षम नेच्चसी शत्रु विजयाम अभिलशसी शत्रु नाशेन परपीडणं भवती परपीडणं पापस्य कारणं अतो विजयेच्छाम परित्यजा मोक्षार्थम प्रयत्नम कुरू अयम इंद्रकील परवतो गंगाती रेस्ती अतफ पवित्रह अत्र मोक्ष प्राप्तिही सुलभा इति उपदेशं कृतवान अर्जुनह उक्तवान त्वयोक्तं युक्तमेव किन्त्वहं न मोक्षम इच्चामी पांडुराज पुत्रोहं अर्जुनोस्मी दुर्योधनोस्माकं सर्वस्वंप्यपर्ःतवान अनेन ममाग्रजो युधिष्ठिरो दुखतपतः तपस्याम आचरितुम तस्याध्या वरत्तते इंद्रहा क्षत्रियकुलस्ये इष्टदेवह तम आराधरितुम अहम अत्रागतः ममाग्रजो द्यूते पराजितः द्रवपदी ममध्धर्मपत्नी दुर्योधनो राजसभायाम तस्याह वस्त्रापहरणम कारितवान इदानी मपी दुर्योधनो स्मासु द्वेशं करोती अतश्शत्रुस्सह अस्माभिही जेतव्यह शत्रु विजये ममाभिलाशह मोक्षप्राप्तव मम इच्छा नास्ति अहम इंद्रस्यानु ग्रहं संपादयामी अथवा जीवनम परवतेस्मिन समापयामी इति इंद्रहा अर्जुनस्य वचनानि शुरुत्वा संतुष्टह शिवमुद्धिष्य तपहकर्तुम सूचैत्वा अद्रुष्यो जातह शिवा राधनार्थम अर्जुनहा कठिनम तपएव कृतवान उपवासम आचरितवान एके नईव पादेन स्थित्व तपह कृतवान फलम जलम इत्यादिकम सर्वं त्यक्त्वा तपह आचरितवान घोर तपसानेन चरवत्र तापस संजातह तापम असहमाना मुनयह शिवसमीपम अगच्चन तापात रक्षितुम प्रार्थितवंतह शिवोभयं दत्तवान मूक इतिकष्चन दानवह वराह रूपेण सतपोविग्णं कृतवान अर्जुनह कुपितह वराहम हंतुमुद्युक्तह तदैव शिवह किरात वेशेण आगतवान शिवो वराहस्यो परी बानम क्षिप्तवान अर्जुनोपी तस्मिन्नेव समये बानम अक्षिपत बानद्वयं वराहस्य शरीरे लगनम वराहो मृतह अर्जुनह स्वस्य बानम नेतुम वराहस्य समी बामागतवान